हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा बहुत बहुत सादर प्रणाम। आप लोगों को अयोध्या राम मंदिर से जुड़ी सारी जानकारी देंगे। राम मंदिर के निर्माण में बहुत सारी पॉलिटिकल डायनामिक्स और बहुत लंबी कानूनी प्रक्रिया रही है, इसलिए इसके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के सामान्य ज्ञान भाग में आने की संभावना बहुत ज्यादा है। इसे ध्यान में रखते हुए आइए कुछ संभावित प्रश्नों पर चर्चा करें जो परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। 2019 के ऐतिहासिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अयोध्या में बाबरी मस्जिद का विनाश कर दिया गया था। आए अभी कुछ सवालों पर विचार करते हैं। कोर्ट में कितने साल तक चली लड़ाई? 134 साल तक राम मंदिर का मामला कोर्ट में चला। पहले फैजाबाद जिला न्यायालय में यह विवाद 102 वर्षों तक चला, फिर 23 वर्षों तक इलाहाबाद हाई कोर्ट में रहा। इसके बाद 9 साल तक सुप्रीम कोर्ट में इसकी सुनवाई हुई। इसे सबसे पहले अठारह में फैजाबाद जिला न्यायालय में पेश किया गया था। महंत रघुबर दास ने फैजाबाद उप न्यायाधीश की अदालत में मामला दर्ज किया था। अंतिम फैसला किन जजों ने दिया? राम मंदिर पर फैसला सुनाने वाले जजों में पूर्व मुख्य न्यायाधीश Ranjan Gogoi, justice S A Bobde, मौजूदा सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़, पूर्व जस्टिस अशोक भूषण और जस्टिस एस अब्दुल नजीर शामिल थे। राम मंदिर का डिजाइन किसने तैयार किया है? राम मंदिर का डिजाइन अहमदाबाद निवासी चंद्रकांत सोमपुरा और उनके बेटे आशीष सोमपुरा ने बनाया था। इसके अलावा इंजीनियरिंग और निर्माण कंपनी लार्सन एंड टुब्रो ने राम मंदिर का आर्किटेक्चर बनाया। भगवान राम की मूर्ति के मूर्तिकार कौन हैं? अयोध्या के मंदिर में स्थापित भगवान राम की मूर्ति के मूर्तिकार अरुण योगी राज हैं। वह कर्नाटक के मैसूर के रहने वाले हैं। राम मंदिर को किस शैली में बनाया गया है? राम मंदिर का निर्माण नागर शैली में किया गया है। नागर शैली उत्तर भारतीय हिंदू स्थापत्य कला की तीन में से एक शैली है। नागर शब्द की उत्पत्ति नगर से हुई है। इस शैली का प्रसार हिमालय से लेकर विंध्य पर्वतमाला तक देखा जा सकता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार नागर शैली के मंदिरों की पहचान आधार से लेकर सर्वोच्च अंश तक इसका चतुष्कोण होना है। विकसित नागर मंदिर में गर्भगृह, उसके समक्ष क्रमशः अंतराल, मंडप तथा अर्धमंडप प्राप्त होते हैं। एक ही अक्ष पर एक दूसरे से संलग्न इन भागों का निर्माण किया जाता है। राम मंदिर में निर्माण में कौन से पत्थर लगे हैं? मंदिर में राजस्थान के मकराना पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। इसकी गिनती दुनिया के बेहतरीन मार्बल्स में होती है। राम मंदिर बनाने में कितना पैसा लगा है? मंदिर के निर्माण पर अब तक आर एस यालहंजो करोड़ खर्च हो चुके हैं। बताया जा रहा है कि करीब आर एस तीन सौ करोड़ और खर्च होने हैं।